नमस्कार दोस्तों, अभी अभी राजस्थान में तीसरी बार लॉकडाउन लगाने को लेकर बहुत ही बड़ी खबर सामने आ रही है। दोस्तों आपको बता दें, वैसे तो राजस्थान में आंशिक लॉकडाउन लग रहा है और अनेक प्रकार की पाबंदियां लग रही है, जैसे शादी विवाह, अंत्येष्टि, धार्मिक स्थल, स्कूल खोलने बंद करने को लेकर तथा दोस्तों बाजार खोलने और बंद करने को लेकर अनेक प्रकार की पाबंदियाँ इस वक्त लगी हुई हैं। लेकिन संपूर्ण लॉकडाउन की भी घोषणा हो सकती है। मात्र पंद्रह दिन में पाँच लॉकडाउन की गाइडलाइन आ चुकी है। तीसरी लहर में लगातार कोरोना के केस प्रदेश में लगातार बढ़ ही रहे हैं। सरकार ने एक बार फिर सख्ती बढ़ाने की अब तैयारी कर ली है। जिलों में इस बार उन वे पाबंदियां बढ़ सकती हैं जहां दोस्तों पॉजिटिविटी रेट ज़्यादा है, यानी कि सीधे शब्दों में अगर हम कहें कि जहां पर ओमिक्रॉन का जो संक्रमण है ज़्यादा है, वहां पर दोस्तों संपूर्ण लॉकडाउन निश्चित हो जाएगा। वहां पर कंटेनमेंट जोन स्थानीय स्तर पर बनाकर पाबंदियां बढ़ाई जाएंगी। इसको लेकर मुख्यमंत्री एक या दो दिन में कोरोना रिव्यू बैठक बुलाकर गाइडलाइन पर चर्चा करेंगे। इसके कुछ समय बाद दोस्तों नई गाइडलाइन आ जाएगी और उसमें जो पाबंदियां हैं, कौन सी चीज़ बंद रहेगी, क्या खुला रहेगा, क्या बंद रहेगा, पूरी डिटेल आपको मैं इस चैनल पर सबसे पहले लेकर आऊँगा। दोस्तों आपको बता दें, गाइडलाइन के कुछ प्रावधानों में बदलाव सीएम की बैठक के बाद हो सकेगा। केस ज़्यादा जिन इलाकों में हैं, स्कूल बंद रखने का फैसला वहां इकतीस जनवरी के बाद भी लिया जा सकता है। और दोस्तों आपको बता दें कि जहां पर जो केस हैं बीस फीसदी के आसपास हैं, उन इलाकों में जो सख्ती है और भी बढ़ाना तय माना जा रहा है। ऐसे इलाकों में संडे कर्फ्यू के बजाय वीकेंड कर्फ्यू शनिवार और रविवार को लगाया जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर दो दिन बाजार, दुकान, धार्मिक स्थल, जो भी चीज़ें हैं दो दिन तक दोस्तों संपूर्ण तरीके से बंद रहने वाली हैं। प्रदेश के धार्मिक स्थलों पर प्रसाद और पूजा सामग्री पर पहले से रोक लगी हुई है। इस बीच श्रद्धालुओं की एंट्री कई बड़े धार्मिक केंद्रों ने बंद कर दी है। वीकेंड कर्फ्यू के दिन ज़्यादातर जो धार्मिक स्थल हैं बंद ही रहे थे। अब आपको बता दें, प्रदेश के पंद्रह जिलों में वीकली दस फीसदी से ज़्यादा जो केस हैं वो आ रहे हैं। नौ जिलों में दोस्तों पंद्रह फीसदी से ज़्यादा ऊपर आ रहे हैं और इसे ही देखकर जो एक्सपर्ट्स हैं, यानी कि दोस्तों जो विशेषज्ञ हैं, इसे बहुत ही खतरनाक बता रहे हैं। जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, बीकानेर, कोटा, भरतपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और अलवर, दोस्तों यहाँ पर पंद्रह फीसदी से ज़्यादा जो केस हैं वो आ गए हैं। जयपुर और जोधपुर में तो चौबीस फीसदी ज़्यादा केस आ रहे हैं, जो कि खतरे के निशान से सबसे ऊपर बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों अब रिव्यू बैठक होकर जल्द ही लॉकडाउन की गाइडलाइन आएगी। सबसे पहले आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगी, इसलिए चैनल को आप अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें।